नमस्कार, हैलो डॉक्टर के महा एपिसोड की इस श्रृंखला में दूसरी कड़ी के रूप में आज हम हाजिर हैं आपके साथ। आपसे रूबरू होंगे देश के जाने माने गेस्ट्रोएंट्रोलॉजिस्ट डॉक्टर रमेश रूपराय। डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
वैसे तो उधर रोग बहुत सारे होते हैं, लेकिन हमारे यहाँ बचपन से हम एक कहावत सुनते हैं, पापी पेट का सवाल है। अब वो जब रोजी रोटी की बात होती है, किसी और की बात होती है तो तो बोला ही जाता है, पर वास्तव में जब आपको बीमारियां होती हैं और इन बीमारियों का जन्म इसी पेट के भीतर होता है, जो खाया, जो पिया, जो पचाया, नहीं पचाया, तो तब भी हमें याद आता है कि पापी पेट की वजह से है। ये पेट जो है बहुत सारे रोगों की जड़ है और यह पेट ही है जो हमें जीवन जीने के लिए आवश्यक ऊर्जा देता है, हमें चलने फिरने की क्षमता देता है, हमें जीवन में काम करने की क्षमता रखता है और इसी के जरिए हम अपनी दिनचर्या को आगे बढ़ाने के लिए प्रेरणा प्राप्त करते हैं। डॉक्टर साहब, बहुत सारी बातें हैं, बहुत सारी बीमारियां हैं, पर आज का एपिसोड हम लीवर पर केंद्रित करना चाहते हैं।
जी हाँ।
और लीवर में भी सबसे पहले तो हम बहुत ही सामान्य रूप से जनता को ये बताना चाहेंगे, दर्शकों को, कि लीवर क्या है, क्या काम करता है। और मैं दर्शकों से कहना चाहूँगा कि आधा घंटे बाद आप फ़ोन कॉल लेकर डॉक्टर साहब से सीधे सवाल भी कर सकते हैं, आपको सीधे जवाब दिए जाएंगे। लेकिन सबसे पहले लीवर शरीर का, डॉक्टर साहब मैं समझता हूँ अकेला ऐसा अवयव है जिसमें रीजनरेट होने की क्षमता है, पुनर्जन्म की क्षमता है। वो थोड़ा सा भी बचा रह जाए, चौथाई लीवर भी रह जाए, तो वो 25% लीवर पूरे लीवर का काम कर लेता है और पूरे को ठीक भी कर लेता है, ऐसा मैंने सुना है। तो डॉक्टर साहब आपसे जानना चाहेंगे कि क्या ये सही है और लीवर हमारे शरीर में क्या काम करता है, क्या उसका महत्व है?
देखिए, लीवर जो है उसे हम एक महाफैक्ट्री के तौर पे जान सकते हैं, जहां पर सब तरह का भोजन जो पचता है वो एक वेन के जरिए, पोर्टल वेन के जरिए लीवर तक पहुंचता है और वहीं पर सारी क्रियाएं होती हैं जिनसे ऊर्जा का संचालन होता है। हम जब भूखे होते हैं तो लीवर में जो जमा हुआ ग्लाइकोजन यानी शक्कर होती है या फैट होता है, वह हमारे काम आता है। तो ये यकृत एक ऐसा काम करता है जो कि और कोई नहीं कर सकता। ये आपको खाना पचाने में सहायक होते हैं, खाने को कैसे उस फैट को आपके शरीर में काम लिया जाए, कैसे कार्बोहाइड्रेट को काम लिया जाए, कैसे प्रोटीन को काम लिया जाए, इनका सबका संचालन वही करता है। अगर हम ये कहें कि ब्रेन शीर्ष स्थान पर बैठा है जो कि सारे अवयवों को संचालित करता है, यकृत वो अंग है जो कि ऊर्जा प्रदान करता है। तो जैसा अनिल जी ने अभी आपसे कहा कि उदर जो है, यानी जो हमारा पाचन तंत्र है, वही हमें सब ऊर्जा प्रदान करता है और उसी की रोगों, उसके खराब होने की वजह से ही बहुत सारे शारीरिक रोग होते हैं। आज की कहावत ये होने लगी है और हमारे जो बुजुर्गों ने कहा था कि खान पान ही ये तय करता है कि आपका व्यवहार कैसा होगा, आप कैसा व्यवहार करेंगे, आप कैसे लोगों से बातचीत करेंगे, आप उग्र स्वभाव के होंगे या आप शांत स्वभाव के होंगे, आप लड़ाकू होंगे या आप बहुत मित्र व्यवहार रखने वाले होंगे। ये सब कुछ इस बात पर निर्भर करता है कि आंतों के अंदर जो आपने भोजन खाया है, जिसे हम तासीर कहते हैं, वो इसको बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो यकृत ही जीवन का सबसे महत्वपूर्ण अंग है। लीवर एक है, यकृत एक है, इसे बचा कर रखिए। जैसा अनिल जी ने अभी आपसे कहा कि 25% लीवर भी अगर बचा रह जाए तो वापस ठीक हो सकता है। यानी कि आप जितना भी हो सके अपने इस यकृत को बचाए रखिए, एक ही है, दोबारा नहीं बनता।
हमने सुना है कि अमिताभ बच्चन भी इसी तरह कुली फिल्म में जब घायल हो गए उसके बाद उनका वन थर्ड लीवर शायद काम कर रहा है, उसी से पूरा जिंदगी चला रहे हो।
जी हाँ जी, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही कह रहे हैं। उन्हें उस दौरान में अनेकों अनेक ब्लड चढ़ाए गए थे और उनके द्वारा उनके शरीर में हेपेटाइटिस बी का संक्रमण हो गया, जिसकी वजह से उनका लीवर बहुत नष्ट हो गया। हालांकि अब दवाओं के लेने से उनका काफ़ी अच्छा यकृत हो गया है और जैसा अनिल जी ने कहा कि बहुत ख़राब होने के बावजूद भी उनका लीवर अभी तक अच्छा काम कर रहा है, क्योंकि जो कुछ बचा है वो बहुत अच्छा काम कर रहा है।
जी डॉक्टर साहब, मैं जानना चाहता हूं कि आम तौर पर सबसे आम जो बीमारी है फैटी लीवर, लीवर एनलार्ज हो रखा है बहुत लोगों को, मतलब जहां जाते हैं सुनते हैं सोनोग्राफी हुई का फैटी लीवर है, लीवर एनलार्ज है, ये क्यों हो जाता है लीवर एनलार्ज और उसका क्या नुकसान है?
जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ। सबसे महत्वपूर्ण बात, आपने एक ऐसा पॉइंट उठाया है जिसे आज के हर नागरिक को जानना जरूरी है। जब हम अल्ट्रासाउंड करते हैं, चांस की बात है, उस समय आपके लीवर फैटी आता है और उसकी ग्रेड्स होती हैं। अगर ग्रेड वन है तो कोई बात चिंता की नहीं है, लेकिन ग्रेड टू, थ्री और फोर होने का मतलब यह है कि आपके लीवर के अंदर फैट बहुत ज़्यादा जमा होने लगा है। आज का ये आपाधापी का जीवन, हमारे खान पान का जीवन, हम निष्क्रियता से जीते हैं। हम टेबल पर बैठ के तो खूब काम करते हैं, लेकिन न तो भागदौड़ करते हैं, हम अपनी गाड़ी में बैठते हैं और दफ्तर पहुंचते हैं, दफ्तर से घर चले जाते हैं। यानी कोई वर्जिश या व्यायाम का हमारे पास कोई समय नहीं होता। तो ये जो आप खाते हैं खाना, और वो खाना अगर पचता नहीं है तो ये फैट जाकर लीवर में जमा हो जाता है, ये बहुत ज़्यादा नुकसान करता है। इस तरह से मानिए कि लीवर का एक सेल है, उस सेल में चर्बी बिल्कुल नाम मात्र की होती है, लेकिन जैसे जैसे चर्बी उसमें जमा होने लगती है वो सेल बड़ा होता जाता है, वो फट जाता है। फटने के बाद उसकी जगह पर एक स्कार टिश्यू, यानी एक ऐसा जैसे हम चीरा लगा देते हैं तो वहाँ पर एक, एक, एक निशान पड़ जाता है, वैसे ही लीवर में निशान पड़ते चले जाते हैं, लीवर सिकुड़ कर छोटा हो जाता है, जिसे लीवर सिरोसिस कहते हैं। आगे जाकर इसमें कैंसर भी हो सकता है। तो आज की दुनिया में जब हम ये देखते हैं कि पहले हेपेटाइटिस बी और सी की वजह से लीवर को ज़्यादा नुकसान होता था, आज अल्कोहलिक लीवर डिजीज और नॉन अल्कोहलिक लीवर डिजीज, यानी आप दारू नहीं पीते हैं उसके बावजूद भी आप जो खाना खाते हैं जो वहाँ जमा हो जाता है वो भी उतना ही नुकसान करता है जितना अल्कोहल करता है।
डॉक्टर साहब, ये लीवर फैटी आ जाता है या एनलार्ज लीवर, दोनों एक ही बात है या अलग अलग है?
एनलार्ज लीवर के तो सैकड़ों कॉजेज हो सकते हैं, लेकिन एनलार्ज लीवर उसके अंदर अगर वो चमकदार होता है जिसे फैटी लीवर कहते हैं, उसका मतलब अलग होता है और वो बीमारी का द्योतक है।
ये जो एनलार्ज लीवर या फैटी लीवर दोनों जो होते हैं, इनकी अगर जानकारी मिल जाए किसी को कि मेरे को ये हो गया है, तो उसमें क्या प्रिकॉशन बरतने चाहिए और क्या दवा, मतलब दवा तो क्या डॉक्टर देख के बताएंगे किसी को, पर क्या प्रिकॉशन, क्या क्या खाए क्या ना खाए जिससे वो रिकवर हो सके?
जी हाँ सर, जी हाँ सर। सबसे महत्वपूर्ण बात है कि मेटाबॉलिक सिंड्रोम नाम का एक सिंड्रोम, यानी कई सारी बीमारियों का या बीमारियों का एक समूह है, जैसे डायबिटीज, ब्लड प्रेशर, ओबेसिटी और आपके शरीर में थायराइड, थायराइड की बढ़ोतरी हो जाती है। तो इस मेटाबॉलिक सिंड्रोम की वजह से हमारा लीवर जो है उसमें फैट ज़्यादा जमा होने लग जाता है। तो जब कभी हमें ये पता पड़े तो अगर हम ओवरवेट है या हमारा वजन हमारे हाइट के अनुसार नहीं है तो हमें अपने वजन को घटाना चाहिए और जो कुछ हम खान पान कर रहे हैं उसमें हमें 30% की कमी करनी पड़ेगी, तब जाकर हमारा वजन घटेगा। अगर हम 10% वजन हमारा घटा लें तो फैट से होने वाला जो नुकसान है फैटी लीवर, वो बहुत ही कम हो सकता है। तो इसलिए सबसे ज़रूरी है कि हमें जैसे ही पता पड़े तो हम अपने डायबिटीज़ टेस्ट कराएं, अपना ब्लड प्रेशर चेक कराएं, अपना थायराइड का टेस्ट कराएं और सारे टेस्ट डॉक्टर की सलाह से करें और उनमें कोई खराबी हो तो उसको हम करें। और अगर कोई इनमें से भी खराबी नहीं है लेकिन हमारा मोटापा बढ़ता जा रहा है तो हमें व्यायाम पर विशेष ध्यान देना चाहिए। खान-पान और व्यवहार, व्यायाम, इन दो से ही आप अपने लीवर को बचा सकते हैं।
जी डॉक्टर साहब, ये आपने बताया कि तीनों चारों बीमारियां एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं शायद।
जी हाँ जी, बहुत जुड़ी हुई है।
जी, अगर लीवर की प्रॉब्लम है तो आपको शुगर भी हो सकती है, शुगर है तो बीपी बढ़ सकता है, ठीक है ना।
बीपी बढ़ सकता है।
तो डॉक्टर साहब, ये क्या खान पान क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए अगर लीवर की ऐसी डिजीज सामने आती तो? क्या मिर्च मसाले, खासतौर पर मैं मिर्च मसाले जाना चाहता हूँ।
सबसे महत्वपूर्ण, और आपने जो जंक फूड के बारे में भी हमें बात करनी चाहिए, क्योंकि अगर आप ये देखें कि आज के ज़माने में हम जो कुछ भी खा रहे हैं वह बहुत ही खराब है।
जी जी, सॉरी,
आप देखिए कि पुराने ज़माने भी हम खाते थे, लेकिन उसके साथ हम व्यायाम करते थे तो हमारा ये पच जाता था। आज की तारीख में व्यायाम तो हो गया नील, और हम खाना उसी तरह खा रहे हैं, और उसके बावजूद भी ऐसे ट्रांस फैट्स खा रहे हैं जो कि लीवर में जाकर बहुत नुकसान करते हैं। जैसे हम आ, ऐसे वनस्पति तेल का उपयोग करें, ऐसे तेल का उपयोग करें जो कि बार-बार उसको तला जाता है तो उससे जाकर हो जाता है। जैसे कि आज के ज़माने में जितने जंक फूड बाजार में मिल रहे हैं उन सब में ऐसे फैट हैं जो कि लीवर को बहुत नुकसान करते हैं। और देखा गया है कि हिंदुस्तान में अब लोगों का पेट तो बहुत बड़ा होने लगा है, हाथ पांव बिल्कुल पतले हो जाते हैं। इसे एप्पल बेली या ट्रंकल बेली कहते हैं, और ये सबसे ज़्यादा नुकसान करती है क्योंकि आमाशय के चारों तरफ और आंतों के चारों तरफ जो फैट जमा हो जाता है वो सीधा लीवर से संपर्क रखता है, तो वो सारा के सारा फैट लीवर में जाके जमा हो जाता है और वो बहुत ज़्यादा नुकसान करता है। तो हमें अपनी पेट अगर बढ़ा हुआ है तो एक्सरसाइज करके उसे कम करना चाहिए, अपने खान पान में परिवर्तन करिए, जंक फूड मत खाइए, आप ऐसे हरी हरी सब्जियों का उपयोग करिए जिनमें विटामिन ए और डी हो, ताकि आपके शरीर में जो कुछ भी आप खा रहे हैं वो पच सके। हेपेट विटामिन ई यानी अंकुरित चना, मूंग और मोठ जो है उसमें विटामिन ई बहुत होता है, उसे हमें रोजाना अपने में आज अगर अंकुरित खाया है चना तो कल मूंग और परसों मोठ तक खाइए। इस तरह खाने से आपकी विटामिन ई की संख्या बढ़ सकती है।
विटामिन ई जो मेरे ख्याल से मसल्स को ताकत भी देता है और जिसकी वजह से बुढ़ापा देर से आता है, मैं जो समझता हूँ।
बहुत बहुत बिल्कुल बिल्कुल ठीक कह रहे हैं।
<laughs> जी,
अगर गालों के नीचे झुर्रियाँ पड़ जाएं या आपके शरीर में झुर्रियाँ पड़ने लग जाए, विटामिन ई कम है, उसे आपको जरूर उपयोग में लेना चाहिए।
इसका मतलब विटामिन ई कम है। जी जी जी, बहुत सारे लोग तो विटामिन ई का कैप्सूल फोड़ के और उसको चमड़ी पे लगाते हैं स्किन पे।
बिल्कुल अपने सारे अपने चेहरे पर लगाते हैं। जी हाँ जी हाँ, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं।
जी जी जी, बजाय उसके वो अंकुरित मूंग मोट खाना शुरू करें, ऐसा करने बजाय ज़्यादा अच्छा होगा।
तो बहुत बहुत फायदा होगा।
जी जी डॉक्टर साहब ये
आप देखिए पुराने ज़माने में दाना मेथी का बहुत अच्छा उपयोग था।
जी
दाना मेथी को भी आप इसी तरह उगा करके और रोजाना सुबह अगर उसका उपयोग करें तो आपके जोड़ों के दर्दों में भी फर्क पड़ेगा, आपके खून को साफ करने में भी मदद मिलेगी।
हाँ, अंकुरित करके जी जी, शुगर भी मेरे ख्याल से कम होती है उससे दाना मछली।
बिल्कुल डेफिनेटली कम होती है।
जी
ये सब चीज़ें आपके अंकुरित करके खाने से विटामिन ई भी बहुत अच्छी मात्रा में आपको मिल सकता है।
जी डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब ये आम तौर पर बीमारी है पीलिया।
जी हाँ सर,
लीवर के नाम पर सबसे पहले हम बचपन से पीलिया सुनते आ रहे थे, ये तो बात की बातें हुई, सिरोसिस और ये तो बहुत डेवलप साइंस होने के बाद पता चला।
बिल्कुल, जी हाँ जी हाँ सर,
लेकिन पीलिया बच्चे को भी आता है, छोटा सा बच्चा दो दिन का होता है उसको भी पीलिया हो जाता है।
बिल्कुल ठीक है सर।
तो ये पीलिया क्या है, इसकी वजह क्या है और ये कैसे पता लगता है और कैसे ठीक हो सकता है?
ऐसा है सर कि ये पीलिया अधिकतर किसी ऐसे जीवाणु के शरीर में प्रवेश करने से होता है जो कि लीवर में जाकर संक्रमण करता है। इनका नाम है hepatitis A, B, C, D और ई। इनमें से हेपेटाइटिस बी और सी और डी जो है वो दूषित रक्त के शरीर में प्रवेश कर जाने से होते हैं और ए और ई जो है दूषित जल के शरीर में प्रवेश कर जाने से होते हैं। अब आप इस तरह समझिए कि हम किसी ऐसे व्यक्ति के शरीर में से निकली हुई एक सुई है, उसकी सुई की नोक के ऊपर लगा हुआ एक बिंदु जैसा खून भी है, उससे भी हेपेटाइटिस बी और सी हो सकता है। ये एचआईवी से भी ज्यादा खतरनाक है, क्योंकि एचआईवी के लिए तो ज्यादा ब्लड चाहिए, इसमें तो खून की एक बूंद का सौवा टुकड़ा भी अगर आपके शरीर में पहुंच गया, कतरा भी पहुंच गया तो आपके नुकसान हो सकता है।
कतरा कतरा जी,
और इसलिए सबसे जरूरी है कि हम ऐसे रक्त का उपयोग करें, जैसे अमिताभ बच्चन साहब के आपने कहा, तो उनके ऐसे रक्त का उपयोग हुआ, उस समय हेपेटाइटिस बी के बारे में जानकारी नहीं थी, उसे टेस्ट नहीं करते थे, तो ऐसे लोगों का रक्त भी शायद उन्हें चढ़ा दिया गया था। तो आज की तारीख में ऐसे सर्टिफाइड जिनमें हेपेटाइटिस बी और सी टेस्ट होता है, यानी जो सरकार के द्वारा नियंत्रित हैं, ऐसे ही ब्लड बैंक से लेना चाहिए। आप अपने परिवार के ही लोगों का दिया हुआ रक्त लीजिए, बाजार से खरीद कर रक्त मत चढ़ाइए। जो खरीद अपना खून बेच रहा है उसके शरीर में खून होगा ही कहाँ से, वो आपने उसी संक्रमण से, कई संक्रमण से ग्रसित होगा, तो आप उस खून को चढ़ा के भी क्या नुकसान करेंगे, क्या फायदा करेंगे।
जी डॉक्टर साहब, ये पीलिया के लिए कहते हैं, पीलिया नाखून पीले पड़ जाते हैं, आंखें पीली पड़ जाती है, इससे पता लगता है, चेहरा पीला पड़ता है। हम बचपन से सुनते आए हैं कि इस तरह पता लगता है पीलिया हो गया। तो क्या चीज़ है पीलिया और उसकी वजह से क्या उसके रिपरकेशन होते हैं?
देखिए, जब ये जीवाणु लीवर में पहुंच जाता है तो सबसे पहले जैसे वायरल फीवर होता है, जिसमें कि सारा बदन टूटने लगता है, हल्का हल्का बुखार होने लग जाता है, आपको भूख लगना कम हो जाता है, उल्टी करने का जी करने लग जाता है। अगर ऐसे कोई सं, ऐसे आपके संकेत आपके शरीर में होते हैं तो आपको जानकारी करनी चाहिए और अगर देखना चाहिए कि क्या खूब सारा पानी पीने के बाद भी आपका पेशाब का रंग पीला है अगर, और आंखें सूरज की रोशनी में ले जाकर अपनी आंखों को देखिए, दिखवाइए, अगर वो हल्की सी पीले होने लगी है तो इसे पीलिया कहते हैं और ये संक्रमण का द्योतक है। इसलिए जब कभी ऐसे लक्षण हो तो हमें डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए। और सबसे महत्वपूर्ण बात है, ऐसा होने के बाद कोई विशेष प्रकार की दवाई आज तक उपलब्ध नहीं हुई है जो कि पीलिया को ठीक कर सके, चाहे हम झाड़ा फूंक करें, चाहे कुछ भी करें। दो से चार हफ्ते,
जी जी, बहुत सारे लोग कहते हैं पीलिया झाड़ा, पीलिया का झाड़ा लग रहा है, तो लोग जाते हैं कई गांव आसपास के Jaipur के।
बिल्कुल ठीक है, वो वो देखिए, वो आपकी अंधविश्वासों को एक नया रूप देते हैं। उन्हें पता है कि दो से चार हफ्ते तक ये बीमारी बढ़ेगी, दो से चार हफ्ते तक घटेगी। ये एक मियादी तरह की रोग है।
जी।
आठ हफ्ते में सौ में से पचानवे लोग बिल्कुल ठीक हो जाते हैं।
जी।
सिर्फ पाँच परसेंट लोगों में हेपेटाइटिस के लक्षण बचे रह सकते हैं, लेकिन पचानवे परसेंट बिल्कुल ठीक हो जाते हैं। इसी का झाड़ फूक वाले या गंडा तावीज वाले जो हैं वो इसका फायदा उठाते हैं।
जी। वो इसीलिए मेरे ख्याल से होता है कि लीवर रीजनरेट करता है अपने आप को,
लीवर अपने आप ही रीजनरेट करता है, उन विषाणुओं को मार देता है और वो विषाणु जब मर जाते हैं तो लीवर ठीक होने लग जाता है।
अपने आप को ठीक कर लेता है, खुद ठीक कर लेता है। जी। पर डॉक्टर साहब मैंने सुना है कि गन्ने का रस रस सजेस्ट किया था लीवर में पीलिया हो जाए तब, कि गन्ने का रस पिए, रसगुल्ले खाएं, और कभी कभी आगरे के पेठे होते हैं उसको चूसने के लिए भी आप कहते हैं, तो ये क्या वजह है इसकी?
बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, बिल्कुल ठीक है सर। मैं देखिए ऐसा है कि सबसे पहले लीवर जब नष्ट होता है तो उसमें जो मौजूद ग्लाइकोजन या ग्लूकोज होता है वो वहां से हट जाता है। तो शरीर में जब ग्लूकोज की मात्रा कम होने लग जाती है तो शरीर कमजोर होने लग जाता है और उसे काम करने की क्षमता खत्म होने लग जाती है, पीलिया में कमजोर हो गया तो उसे आपको अधिक से अधिक मात्रा में शर्कत देनी है।
इसीलिए कहते हैं पीलिया में कमजोर हो गया। जी
गन्ने का रस का सबसे बड़ी खराबी यह है कि सड़क पर वो गन्ना पड़ा रहता है, उसे धोया जाता है या नहीं धोया जाता है, उसके आसपास मक्खियां मंडराती रहती हैं। उस गन्ने के रस को पीने से नुकसान ज़्यादा होंगे, फायदे कम होंगे। भले ही आप खुद अपना ये ले आइए गन्ना, उसे साफ करिए, छीलिए, उसके गंडेरिया बनाइए, उसे भले ही चूस लीजिए, या घर में आप मिक्सी में निकाल के अगर निकाल सकें तो निकाल लीजिए।
जी जी।
बाजार में जो गंदा पड़ा हुआ है उसे ना पीजिए।
अब वो अलग बात है कि गन्ने का रस अगर स्वच्छ है, स्वस्थ है, तो फिर आपको ठीक करता है बिल्कुल लीवर को।
स्वच्छ है तो बहुत उपयोगी है, बहुत बिल्कुल ठीक करता है, बहुत अच्छा है वो। आज के ज़माने में कई अच्छे अच्छे सेंटर्स बन गए हैं जहाँ पर ना इन्फेक्शन होता है ऐसा, ना मक्खियाँ आती हैं, ऐसी जगह से आप लेकर पी सकते हैं।
हाँ नहीं बिल्कुल हाइजीनिक, हाइजीनिक रूप से गन्ने का रस मिलता है,
हाइजेनिक कंडीशन के यहाँ से। और शक्कर का पानी आपको सबसे ज़्यादा उपयोग करना चाहिए, ग्लूकोज का मात्रा उपयोग करनी चाहिए।
ग्लूकोज।
ना हो तो मिश्री का पानी, शहद का पानी, चीनी नमक का पानी, शरबत का पानी, ऐसा पानी दिन भर में पंद्रह गिलास अगर आप पिएं और 200 ग्राम चीनी का पानी अगर रोजाना आप पिएं तो लीवर के अंदर जो चर्ब वहाँ से हट गया है ग्लूकोज, वो वापस वहाँ पर जमा होने लग जाता है।
नहीं साहब इसमें ये भी है, आप रसगुल्ले के लिए भी कहते हैं और एक वो आगरे के पेठे के लिए भी कहते हैं टुकड़े बना के चूसते रहो।
बिल्कुल ठीक जी हाँ जी, बिल्कुल ठीक है जी हाँ बिल्कुल बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं।
तो
हमें तो किसी भी रूप में कैलोरीज ज़्यादा मात्रा में पहुंचानी है, हमें प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और फैट लगातार पहुंचाना चाहिए। एक बड़ी भ्रांति है कि जैसे ही पीलिया होता है उसका खाना पीना सब बंद कर देते हैं, ये बहुत गलत है। हमें खाने पाने में सावधानियां बरतनी चाहिए, तली हुई चीज़ें नहीं देनी चाहिए। लेकिन अगर हमें दो सौ ग्राम हमने जैसे चीनी ले ली, हमने चना खा लिया, चावल के मुरमुरे खा लिए, आपने प्रोटीन यानी दूध और जैसा आपने कहा कि रसगुल्ले, इसका उपयोग कर लिया तो प्रोटीन सफिशिएंट मात्रा मिल गया।
एक वो मिठाई भी आती है छेना मुर्गी।
छेना मुर्गी भी खा सकते हैं, मतलब ऐसा कोई भी जिसमें हाई प्रोटीन हो उसका उपयोग करें।
जी जी।
और फैट खाना बंद नहीं है।
रोटी चुपड़ी हुई खा सकते हैं आप, अगर सब्जी जो बनाए उसमें भी हल्दी डाल के भी खा सकते हैं, उसे तेल घी में छौंक कर भी खा सकते हैं, क्योंकि ब्लेंड डाइट कोई मरीज खा नहीं सकता। पहले ही भूख नहीं लगती उसे, और अगर उसे ऐसा खाना दिया जाए तो बिल्कुल ही नहीं खा सकता। इसलिए जब तक वो ये ना कहे कि मेरे को छौंक की सूंघ से ही घर में छौंक लगती है और उसको उल्टी आने लग जाती है, ऐसे व्यक्ति को फैट ना दें। लेकिन पाँच सात दिन के बाद में वो स्वतः ही मांगने लगेगा तो आप उसे फैट खिला सकते हैं।
जी, हम डॉक्टर रमेश रूपराय से बात कर रहे हैं इस समय, देश के जाने माने गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट। हम लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, ब्रेक के बाद फिर हाजिर होंगे और लीवर संबंधी रोगों पर बातचीत का सिलसिला जारी रहेगा और आप भी सवाल पूछ पाएंगे। किस नंबर पर पूछ सकते हैं, नंबर यहाँ बराबर दिया जा रहा है, उस नंबर पर आप लोग सवाल पूछ सकेंगे। आज हम बात कर रहे हैं देश के जाने माने गेस्ट्रोएंट्रोलॉजिस्ट डॉ रमेश रूपराय से लीवर संबंधी रोगों के बारे में। डॉक्टर साहब, हम बात कर रहे थे पीलिया की, हेपेटाइटिस बी की और एनलार्ज लीवर की, लेकिन ये भी एक बात सुनने में आती है कि शराब लीवर की सबसे बड़ी दुश्मन है। शराब की वजह से लीवर बहुत डैमेज होता है और बहुत सारे लोग जो शराबी होते हैं, खूब ज़्यादा पीते हैं, उनकी अक्सर ये बीमारियां ज़्यादा लग जाती हैं। आपका क्या इस बारे में कहना है?
अनिल जी, आपने बहुत सही कहा। आज की ये दुनिया जो है वो एक ऐसे परिवर्तन के जगह पर पहुंच गई है कि जो शराब नहीं पीते उन्हें प्रगतिशील नहीं माना जाता, पिछड़ा हुआ मानते हैं।
पिछड़ा हुआ मानते हैं। जी।
तो ऐसे लोग बाग लगातार जब अल्कोहल का सेवन करने लग जाते हैं, यानी अगर 80 ग्राम अल्कोहल की मात्रा, यानी मान लीजिए करीब चार पैग और तीन पैग तक जो पीने लग जाते हैं रोजाना, वो हमेशा इस रोग से ग्रसित होने की संभावनाएं रखते हैं। जैसा कि जी हाँ सर, उसके बाद अल्कोहलिक फैटी लीवर होता है।
क्या होता है उनको, सिरोसिस होता है या कोई और रोग? जी।
फैटी लीवर के बाद में अगर आपने बंद कर दिया अल्कोहल तो ये लीवर वापस सुधर सकता है और नॉर्मल हो सकता है।
हाँ, रीजनरेट हो जाता है। जी,
लेकिन अगर ये फैटी लीवर से बढ़कर के आपका लीवर सिरोसिस तक पहुंच जाए तो ये बहुत ज़्यादा नुकसान कर सकता है। और इसका मतलब ये है कि लगातार जो लोग सेवन करते हैं वो न्यूट्रिशन यानी अच्छा आहार नहीं खाते। हमारे हिंदुस्तान में ये सबसे बड़ी समस्या है कि हम पहले दारू पीते हैं और उसके बाद में खाना खाने जाते हैं। खाना जब खाने बैठते हैं तो भूख भी नहीं होती, आपकी वो स्थिति नहीं होती कि आप खाना खा सकें, तो आपके शरीर में प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, फैट सबकी मात्राएं कम होने लग जाती है, विटामिन कम होने लग जाता है, लगातार आपका वजन कम होने लग जाता है, आपका शरीर मोटापा तो बढ़ जाता है, यानी फैट तो सारे शरीर में इकट्ठा होने लग जाते थे, हम बियर बेली कहते हैं, वो बहुत ज़्यादा बढ़ने लग जाती है। आदमी दिखने में तो बहुत हट्टा कट्टा मोटा सा दिखता है, लेकिन उसमें शरीर में किसी भी चीज़ से लड़ने की क्षमता, किसी ताकत बचती नहीं है।
ताकत नहीं होती, ताकत नहीं होती। जी।
ये झूठी कैलोरीज कहलाती हैं, यानी कैलोरीज तो पहुंचती हैं, लेकिन उस कैलोरीज से शरीर को शक्ति नहीं मिलती, वो जमा हो जाती हैं, लेकिन नुकसान बहुत ज़्यादा करती हैं और लीवर सिकुड़ कर छोटा हो सकता है।
जी।
और अगर ये लीवर सिकुड़ कर छोटा हो जाए तो व्यक्ति को बहुत ज़्यादा नुकसान होने लग जाते हैं। जैसे बहुत ज़्यादा गहरी आंखें पीली हो जाती हैं, पाँव में सूजन आ जाती है, पेट में पानी भर जाता है, लीवर खून की उल्टी हो जाना सबसे दुखदाई चीज़ है, क्योंकि जो मस्से, जो जैसे लेट्रिन के रास्ते में मस्से बन जाते हैं, वैसे ही भोजन नली के अंदर मस्से बन जाते हैं, जहाँ से लीटर्स के अंदर खून निकलता है।
डॉक्टर खून की उल्टी भी मेरे ख्याल से। जी।
एक प्रेशर अंदर इकट्ठा होता है और सारा के सारा खून बाहर आ जाता है। ऐसे व्यक्तियों का आगे जीवित रहना और पेट में पानी भर जाना उसके जीवित रहने के लिए बहुत ही ज़्यादा संकटमय हो जाता है। तो सबसे ज़रूरी चीज़ है कि जब कभी ऐसी स्थिति आ जाए कि लीवर सिरोसिस हो गया है, लेकिन अगर वो आदमी अल्कोहल को बंद कर दे, तो ऐसा पाया गया है कि जैसा अनिल जी ने पहले शुरू करते ही कहा कि लीवर में रीजनरेशन की क्षमता बहुत अधिक है, तो उस रीजनरेशन की पावर की वजह से जो बचा हुआ 20% भी अगर लीवर है तो वापस 5 साल के अंदर आपके लीवर को ठीक कर सकता है अगर आप अल्कोहल को बंद कर दें। ये एक बहुत अच्छी बात है, लेकिन होता क्या है कि जैसे ही आदमी ठीक होने लग जाता है वो वापस दोबारा उसी की तरफ चला जाता है।
<laughs> जी जी। डॉक्टर साहब एक बात बताएं, ये जो शराब की वजह से तो लीवर है जिसको कहते हैं फाइब्रोसिस, फाइबर फाइब्रोसिस हो जाता है, लीवर सिकुड़ जाता है।
जी हाँ सर, फाइब्रोसिस होना, जी हाँ जी हाँ जी हाँ
और मैं जानता हूँ जैसे कि ये पोर्टल वेंस को दर्द दबाता है तो पोर्टल हाइपरटेंशन, पोर्टल हाइपरटेंशन हो जाता है, उसकी वजह से ब्लीडिंग होती है जबरदस्त।
सर, चौड़ा कर, जी हाँ अब हाइपरटेंशन हो जाता है। जी हाँ, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप,
लेकिन जो शराब नहीं पीते उनको भी ये बीमारी होती है, ये कैसे हो जाती है?
बिल्कुल। देखिए ऐसा है कि लीवर के अंदर अल्कोहल की वजह से जब नुकसान होता है तब भी वहाँ पर चर्बी जमा होती है, चर्बी जमा होती है, सेल टूटते हैं, सेल टूटते हैं, उसकी वजह से लीवर में स्कारिंग हो जाता है, जिसे फाइब्रोसिस कहते हैं, वो होने लग जाता है, लीवर सिकुड़ के छोटा हो जाता है। आप अगर दारू नहीं भी पीते हैं लेकिन आपने जो अपना मोटापा बढ़ा लिया, आपको डायबिटीज़ हो गई, आपको ब्लड प्रेशर हो गया और आपको थायराइड हो गया, ऐसे लोगों में लीवर जो है उसमें भी फैट बहुत सारा जमा हो जाता है, शरीर में ट्राइग्लिसराइड की मात्रा बहुत बढ़ जाती है और वो वहाँ जब जमा हो जाता है लीवर में, फिर वही प्रक्रिया शुरू होती है जैसी अल्कोहल में होती है। तो सबसे ज़रूरी इस देश में इस बात की है कि हम वापस अपने व्यायाम की ओर, जैसे कि हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने कहा, योग ही जीवन है। हम योग ना करेंगे तो हम मानसिक तौर पर, शारीरिक तौर पर अपने आप को स्वस्थ नहीं रख पाएंगे। तो जरूरी यह है कि हम वापस व्यायाम की तरफ जाएं, योग की तरफ जाएं, हमारे खान पान में परिवर्तन करें ताकि हमारे लीवर में ये फैटी लीवर जो है वो नहीं हो और हमारे शरीर में होने वाला नुकसान फैटी लीवर ना हो, सिरोसिस नहीं हो और उससे होने वाला कैंसर है वो भी नहीं हो।
डॉक्टर साहब ये जो जब ब्लीड करती है पोर्टल वेंस, तो मैंने ऐसा देखा है कि एक इंजेक्शन आता है सोमाटोस्टेटिन, वो लगा देते हैं तो ब्लीडिंग रुक जाती है।
जी हाँ जी हाँ सर, जी हाँ जी हाँ सर, बिल्कुल ठीक है सर।
तो क्या उससे इलाज हो जाता है या खाली टेम्परेरी रुकती है वो ब्लीडिंग?
ये टेम्परेरी रुकता है।
जी
देखिए, जब खून बहुत सारा बह रहा है तो पोर्टल प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ होता है। ये सोमेटोस्टेटिन नाम का और टर्लीप्रेसिन नाम की जो दवाई है, ये शरीर के अंदर प्रवेश करके जो हमारे आंतों के चारों तरफ जो वेन्स हैं उन्हें चौड़ा कर देती हैं और उस चौड़ा करने की वजह से हमारे शरीर में प्रेशर लीवर के अंदर कम हो जाता है और खून की उल्टी होना कम हो जाता है, बंद हो जाता है।
जी
इसे एंडोस्कोपी के द्वारा छल्ले लगाकर या इंजेक्शन लगाकर भी हम इसे बंद कर सकते हैं। विधियां तो बहुत हो गई हैं, लेकिन prevention is better than cure, यानी आप अपने आप को बचाइए, पहले लीवर के सिरोसिस तक पहुंचने की संभावनाएं घटाइए, क्योंकि अगर आपको लंबे समय से डायबिटीज़ है, लंबे समय से ब्लड प्रेशर है, लंबे समय से ट्राइग्लिसराइड ज़्यादा है, ऐसे व्यक्तियों को अपना ध्यान बहुत ज़्यादा रखना चाहिए, क्योंकि इससे फैटी लीवर होकर लीवर सिरोसिस और लीवर सिरोसिस से लीवर कैंसर होने की संभावनाएं बढ़ जाती है।
जी डॉक्टर साहब, डॉक्टर तो हमेशा ही मना करते हैं शराब के लिए, सबके लिए, पर शराब पीने वाले कई बार तर्क देते हैं कि हम पहले सलाद खा रहे हैं, पहले पनीर खा रहे हैं, पहले चीज़ खा रहे हैं, पेट में हम एक तय जमा रहे हैं, उसके ऊपर शराब जा रही है तो वो लीवर को नुकसान नहीं करेगी।
जी हाँ, जी हाँ।
कोई ऐसा है क्या कि कुछ खा लें तो कम नुकसान करे शराब?
देखिए, शराब कम तो नुकसान नहीं करेगी क्योंकि उसका लेवल तो धीरे धीरे बढ़ेगा, लेकिन एक ही कहावत है कि आप हलाल करते हैं या आप उसे झटके से खाते हैं, तो झटका अगर देंगे तो लीवर को ज़्यादा नुकसान होता है, हलाल करते हैं तो कम होता है।
झटका देते हैं जी,
अगर आपने प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, फैट वगैरह जो है खाने से पहले, आप तो शराब पीने से पहले खाए हैं, तो आपके लीवर का नुकसान होने का संभावनाएं 5-10% ही कम हो सकती हैं। लेकिन शराब तो शराब है, वो किसी भी रूप में किसी भी मात्रा में जाएगी, आपके शरीर को नुकसान करेगी।
पर होगा जरूर, होगा जरूर जी हाँ। डॉक्टर साहब, कुछ दवाइयाँ भी लीवर को नुकसान करती हैं, ऐसा सुना है मैंने कि ऐसी दवाइयाँ हैं जो एंटीबायोटिक और ख़ास तौर पर ये जो,
बिल्कुल सही कह रहे हैं। टीबी की दवाइयां हैं वो बहुत ज़्यादा है।
हाँ जी हाँ जी
देखिए, इस देश में टीबी और डायबिटीज़ ये एक महामारी के तौर पे फैल रही है। मोटापा तीसरे नंबर पर है। इसे आप ये इस तरह समझिए कि टीबी की दवाई हमारे नहीं नहीं करते हुए 20 से 30% लोगों को हिंदुस्तान में टीबी है, और जब वो टीबी की दवाएं लेते हैं तो लीवर का एक जो एंजाइम जो कि पी फोर टू जीरो कहलाता है, वो आपके शरीर में इनसे क्रिया करता है और आपके शरीर में पीलिया पैदा कर देता है, लीवर डैमेज कर देता है। और ये लीवर डैमेज इतना ज़्यादा खतरनाक होता है, इवन कई बार तो अल्कोहल से भी ज़्यादा खतरनाक हो जाता है, क्योंकि लीवर एक बार एक्यूट लीवर फेलियर में चला गया तो उसके वापस सुधरने की संभावनाएं बहुत कम हो जाती हैं।
इसे कोमा में भी आते हैं लोग।
जी हाँ, बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, बेहोशी आना इसका बहुत बड़ा प्रमुख लक्षण है।
जी।
और टीबी की दवाई जब कभी कोई भी खा रहा है, अगर उसकी आंखें पीली होने लगती है, पेशाब तो उसका दवाई के कारण पीला आएगा, लेकिन उसकी अगर आंखें पीली होने लग जाती है, भूख लगना कम हो जाता है, उसको उल्टी करने की इच्छा होती है, जैसे कि एक वायरल हेपेटाइटिस वाले को होता है, हमें इमीडिएटली अपनी टीबी की सारी दवाइयाँ बंद करके डॉक्टर की सलाह लेकर ऐसी टीबी की दवाई लेनी चाहिए जिससे कि लीवर को डैमेज नहीं हो।
डॉक्टर साहब कहते हैं कि वो कोई जैसे जेलुसिल या ऐसे कुछ आते हैं, उनके दो चम्मच ले लो, तो डाइजीन ले लो, तो उसके बाद दवा लो तो ज़्यादा नुकसान नहीं करती लीवर को।
ये सब ऐसा ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है।
जी।
ये तेजाब को भले ही कम कर दे, और तेजाब से होने वाला जो दवाई की वजह से तेजाब ज़्यादा बन जाता है उसको तो भले ही कम कर दे जेलुसिल, लेकिन आपके लीवर को होने वाले नुकसान को नहीं बचा सकती।
ये कॉमन बात है आजकल एसिडिटी, उसका कोई लीवर से संबंध है?
जी हाँ सर, एसिडिटी के रोगी जितने भी होते हैं वो अधिकतर कई बार ज़्यादा फैट और ज़्यादा मिल्क का उपयोग करने लग जाते हैं और उसकी वजह से लीवर पर प्रभाव आ सकता है। वैसे साधारणतया एसिड की वजह से लीवर को कोई ज़्यादा खास प्रभाव नहीं पड़ता।
जी। डॉक्टर रमेश रूपराय से बातचीत करने का सिलसिला जारी रहेगा। फिलहाल लेते हैं हम छोटा सा ब्रेक। ब्रेक के बाद हम इसके बाद हम दर्शकों के सवाल लेंगे, फ़ोन कॉल्स लेंगे और डॉक्टर रमेश रूपराय देश के जाने माने गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट हमारे साथ हैं, वो आपकी शंकाओं का समाधान करेंगे, आपको उपाय बताएंगे। फिलहाल एक छोटा सा ब्रेक। हम बात कर रहे हैं देश के जाने माने गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट डॉक्टर रमेश रूपराय से लीवर संबंधी रोगों को लेकर। हमने पीलिया पर बात की, हमने एनलार्ज लीवर पर बात की, हमने हेपेटाइटिस बी सी पर बात की, हमने लीवर के सिरोसिस पर बात की और शराब के क्या प्रभाव दुष्प्रभाव होते हैं उस पर उस पर भी चर्चा की। डॉक्टर साहब फिलहाल एक कॉलर इस वक्त लाइन पर, फ़ोन लाइन पर मौजूद हैं, हम बात करना चाहते हैं। कौन बोल रहे हैं, कहाँ से बोल रहे हैं, बताइए।
हाँ, Jaipur से बोल रहे
जी बताइए, सवाल क्या है आपका, नाम बताइए।
हैं। कुसुम लता है मेरा नाम।
जी
हाँ, डॉक्टर साहब से बात करवाइए।
हाँ बात करें, डॉक्टर साहब हैं बिल्कुल सामने।
हाँ नमस्कार कुसुम जी, आप?
हाँ नमस्कार डॉक्टर साहब।
हाँ नमस्कार।
हाँ डॉक्टर साहब, मेरे को गैस्ट्रिक प्रॉब्लम रहता है बहुत ज़्यादा और बेल्चिंग डकारें आती है बहुत ज़्यादा और मोशन मॉर्निंग में साफ नहीं रहता बिल्कुल भी, फाइबर भी लेती हूँ मैं रात को।
क्या? अच्छा।
और आयरन डेफिशिएंसी हुआ था मुझे पहले, उसके बाद मैंने काफ़ी खाने पे ध्यान दिया, लेकिन फिर भी मेरे को इतना गैस्ट्रिक प्रॉब्लम रहता है बहुत ज़्यादा।
देखिए, जिसे आप गैस्ट्रिक प्रॉब्लम कह रही हैं, जिसे डकार कह रही हैं आप, डकार को इस तरह समझिए आप कि हर एक व्यक्ति जो अपने शरीर में पाचन क्रिया के द्वारा जो गैस बनाता है, जो नीचे से पास होती है, वो बहुत बदबूदार होती है और आपकी जो डकार आती है उसमें कोई बदबू नहीं होती।
जी, जी, जी जी, हाँ जी। नहीं, बदबू नहीं, एसिडिटी रहता है भयंकर जल।
वही मैं उसी बात पर आ रहा हूं, आपको मैं ये समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि ये ऐसा क्यों होता है।
जी जी जी।
एक व्यक्ति जिसके मन में तनाव होता है तो उसका हलक सूख जाता है।
जी।
हर आदमी को बोलने के लिए थूक की जरूरत पड़ती है।
जी।
जब एक बच्चा इम्तिहान देने के लिए जाता है तो ऐसे करता है, मार साहब, मार साहब, आप भी दिन भर थूक को गिटकने की कोशिश करती हैं, मुंह में थूक नहीं होता है, हवा को थूक समझकर गिटक जाती हैं, हवा जाकर भोजन नली में फंस जाती है। भोजन नली जो है यहाँ पर होती है और वो छाती में हड्डियों से बंधी हुई होती है। आपने सौ सीसी हवा गिटक गए, ये छाती में जाकर फैल तो सकती नहीं क्योंकि वहां कोई जगह ही नहीं होती। एक तरफ हृदय होता है, दूसरी तरफ लंग्स होते हैं, तो दबाव डालती है तो सीने में दर्द होता है, कभी इधर कभी इधर कभी पीठ में आपको घुटन महसूस होती है, आपका दिल धड़कने लग जाता है, आपका जी घबराने लग जाता है, ऐसा लगता है मेरा तो जीव निकल जाएगा। दिमाग को एक संदेश जाता है कि तुम्हारी छाती में हवा है। जब हम तनावग्रस्त होते हैं तो हमें हर चीज उल्टी महसूस होती है, हमें महसूस होता है हवा छाती में नहीं पेट के अंदर है, और पेट में तो इतनी गंदी हवा बनती है कि अगर ये ऊपर आने लग जाए तो नाक सड़ जाएगा। हम जो हवा गिटकते हैं वो इसी तरह निकालते हैं। देखिए, घी घी, जिसे आप समझते हैं गैस्ट्रिक है, वो वाकई आप स्वयं गिटकते हैं और उसी को बाहर निकालते हैं। क्या मैं ठीक कह रहा हूं आपको?
जी, एक और कॉलर जी, एक और कॉलर बीच में लाइन पे आ गए हमारे।
जी हाँ सर।
बताइए कौन बोल रहे हैं, कहाँ से?
हेलो।
हाँ जी नमस्कार।
हाँ जी बोलिए।
हाँ जी, अनीता माथुर बोल रही हूँ मैं।
जी कहाँ से?
हाँ नमस्कार जी।
मैं Jaipur से बोल रही हूँ।
जी
डॉक्टर से पूछना चाहती हूँ कि
हाँ बोलिए, पूछिए पूछिए, डॉक्टर साहब हैं लाइन पर।
हाँ नमस्कार जी।
हाँ नमस्कार सर, मैं ये पूछना चाहती हूँ हेल्दी फूड तो हम खाते हैं क्योंकि हेल्थ कॉन्शियस हैं, लेकिन जो वेजिटेबल्स एंड फ्रूट्स, इवन जो पानी हम पी रहे हैं, जिस हवा में सांस ले रहे हैं, वो सब पॉल्यूटेड है, तब हम अपने आप को कैसे बचाएं?
जी हाँ जी। सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है पानी, क्योंकि पानी जब कभी हम उपयोग करते हैं तो उसे हम इस तरह के क्लियर वाटर का, यानी जो पानी ग्लास है उसमें ही पीना चाहिए। उससे क्या फ़ायदा है, इसमें अगर कोई दूषित पदार्थ होते हैं तो वो नीचे ऊपर घूमते हुए नजर आ जाएंगे आपको।
हम्म
दूसरा, उसे सूंघ कर फिर पीना चाहिए कि उसमें कोई बदबू तो नहीं है। लेकिन अगर आप घर में जो पानी आपके आ रहा है, अगर नल से आ रहा है तो ठीक है, अच्छा है, लेकिन अगर आप उसे ये चाहते हैं कि आपके घर में छः सदस्य हैं तो करीब 18 से 20 लीटर पानी आपको पीने के लिए चाहिए। अगर आप रात को इतना ही पानी उबाल लें और उसे ठंडा करके सुबह पिए, इससे अच्छा कोई उपाय नहीं हो सकता। घर के बाहर पानी पीने की संभावनाओं को कम कर दीजिए, घर से ही पानी भर के ले जाइए और उसी पानी को पीजिए। दूसरा यह है कि अगर क्लोरीन की गोलियां सरकार के द्वारा मिलती हैं, आप रात को अपने मटके या जिस बर्तन में भी आप पानी रखते हैं उसमें क्लोरीन की एक गोली डाल दें तो क्लोरीनेटेड पानी जो होगा उसमें सारे जीवाणु नष्ट हो जाएंगे। आरओ का पानी पीना बहुत नुकसान करने की स्थिति में है, क्योंकि वो न केवल आपके अच्छे पदार्थों को निकाल देता है, गंदे पदार्थों के साथ साथ भी मिनरल सारे कम हो जाते हैं।
मिनरल सारे कम खत्म कर देता है। जी जी
ये एक बहुत बड़ा नुकसान इस देश में हो रहा है आरओ के पानी से।
जी।
आज की तारीख में बहुत सारी एजेंसीज ने इसका जांच करी है और ये पाया है कि शरीर में बहुत सारे जो पदार्थ होते हैं, जैसे कैडमियम है, जैसे आपके कॉपर है, ये सभी चीज़ें, मैग्नीशियम है, ये सब कम होने लग जाते हैं।
मैग्नीशियम है, मैग्नीशियम है। जी जी डॉक्टर साहब,
तो इसीलिए ज़रूरी है कि आप उन्हीं पुराने तरीकों को काम लें।
एक और कॉलर डॉक्टर साहब।
जी हाँ सर।
जी बताइए, कौन बोल रहे हैं, कहाँ से बोल रहे हैं?
मैं Bharatpur से बोल रहा हूँ सर।
जी बताइए, नाम बताइए अपना।
महेंद्र कुमार गोयल है।
हाँ बताइए, सवाल पूछिए, डॉक्टर साहब सुन रहे हैं।
नमस्कार गोयल जी।
मेरा निवेदन ये है कि जैसा मेरे को ये दस्त साफ नहीं होता है।
जी हाँ जी हाँ साहब,
सुबह से लेकर के दो दो घंटे और लेटरिन के रास्ते दर्द और होता है।
आपने बिल्कुल ठीक कहा, कब्ज इस देश की बहुत बड़ी बीमारी है और हमें बचपन से ही सिखाया गया है कि अगर दस्त साफ नहीं हो रहा है तो सारा दिन खराब हो जाता है, क्योंकि इतनी ही गैस पेट में बनती है, इतना ही पेट फूला रहता है, खाना खाने की इच्छा नहीं होती है, मन चिड़चिड़ा हो जाता है। तो आपने बिल्कुल ठीक प्रश्न किया है कि अगर आपको कब्जी है तो पानी ही जीवन है। ये समझना चाहिए कि अगर आप तीन से चार लीटर पानी रोज पीते हैं और सुबह उठकर कम से कम भी तीन से चार गिलास पानी एक साथ पीते हैं, तो जैसे ही पानी पेट के अंदर जाता है वहां से एक बिजली का करंट निकलता है जो कि आंतों को ये संदेश देता है, खाली हो, मैं आ रहा हूं। ये तो नहीं है कि जो आपने पानी पिया वो जाके धक्का देगा, लेकिन आपकी आंतों को सिकुड़ देगा। इसे मास रिएक्शन कहते हैं। तो आप सबसे जरूरी है, हमारे माता पिता ने जो हमें चीज़ समझाई है उसे हम पालन करें और कम से कम दो से तीन किलो, दो से तीन गिलास पानी सुबह उठते ही पिएं। दूसरी, हरी पत्तेदार सब्जियों का उपयोग बहुत अच्छा कीजिए, जिसे हम फाइबर कहते हैं, उसका उपयोग बहुत अच्छा करिए। फाइबर जो है कई चीज़ों में मिलता है, जैसे हमने दलिया खाना बंद कर दिया, हम आटा छना हुआ खाते हैं, हम बेस, जो मैदा होती है उसका उपयोग बहुत ज़्यादा करने लगे हैं, दालों को भी बिना छिलके वाली दालों को हम उपयोग करते हैं।
डॉक्टर साहब ये कहते हैं मिस्सी रोटी खाने से ठीक हो जाता कुछ, चने की रोटी, चना, जौ।
बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, जौ, चना और गेहूं की रोटी जिसमें फाइबर सबसे ज़्यादा मात्रा में होता है, इसका उपयोग करने से कब्ज में फायदा हो सकता है।
हाँ
अगर आप ये पानी का उपयोग करें, हरी पत्तेदार सब्जी का उपयोग करें, जौ, चना, गेहूं का रोटी का उपयोग करें, तो संभावना ये है कि आपकी कब्जी कम होगी। लेकिन एक और बात याद रखिए कि ये हमारा जो दिमाग है ये सारी सिस्टम्स को कंट्रोल करता है। घर में गमी हो जाए तो आपको सुबह कब्जी हो जाएगी, आपके मन में टेंशन ज़्यादा है तो बार बार लेटरिन जा रहे हैं। तो हमें तनाव मुक्त जीवन जीने का एक तरीका ढूंढना चाहिए। आज की दुनिया में सबसे महत्वपूर्ण चीज है हमें तनाव मुक्त होना चाहिए। ये सोचना चाहिए आज हम जिंदा हैं, आज आनंद करें, कल अगर हम रहेंगे तो कुछ करेंगे, लेकिन कल की चिंता में आज का दिन व्यर्थ न करें, ये सबसे महत्वपूर्ण है।
डॉक्टर साहब ये कहते हैं इसबगोल की भूसी बहुत प्रभावशाली होती है, दूध के साथ लें तो मोशन क्लियर होता है, दही के साथ लें तो कब कब्जी हो जाती है।
बिल्कुल कब्जी हो जाती है, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, ये डबल एक्शन है इसका। लेकिन जिन्हें कब्जी है, जैसा कि गोयल साहब ने अभी कहा Bharatpur से, तो हमें इसबगोल की भूसी को खाना खाने के बाद में दो चम्मच, और अगर आपको डायबिटीज नहीं है तो चीनी के दो चम्मच चीनी के साथ मिलाकर पानी के साथ अगर फांक लें तो आपको बहुत फायदा होगा, और पानी के साथ घोल के भी ले सकते हैं।
रात को अगर आप सोने के समय लें और आठ बजे आपने खाना खाया है और दस बजे अगर आप भूसी खाएंगे तो भूसी जो है अलग से आपके खाने के साथ मिक्स नहीं हो पाएगी। मिक्स नहीं होगी तो आपको उतना फायदा नहीं होगा। यानी खाना खाने के एकदम बाद अगर इसबगोल का दो चम्मच का उपयोग करें, सुबह नाश्ते में भी दो चम्मच इसबगोल खाएं आप, तो आपके लिए बहुत ही उपयोगी रहेगा कब्ज दूर करने के लिए।
डॉक्टर साहब एक और कॉलर साथ में है हमारे, बताइए कौन बोल रहे हैं, कहाँ से?
जी हाँ, जी हाँ।
Alwar से दिनेश जैन बोल रहा हूँ सर।
हाँ नमस्कार दिनेश जी।
जी बोलिए, सवाल पूछिए।
सर मेरी मदर की उम्र पिचासी साल है, एट्टी फाइव ईयर।
जी हाँ, जी हाँ सर।
आजकल आजकल उनको क्या है कि सारी दिन उल्टी आना, जी मिचलाना लगा रहता है और वो उन्होंने खाना खाना छोड़ दिया।
जी हाँ सर।
मैं उनको जूस पिला रहा हूँ, मौसमी का, अनार का, नारियल पानी, दही की लस्सी, इसके अलावा कुछ नहीं खा पा रहे हैं वो।
क्या उन्हें कब्जी भी रहती है क्या?
तो क्या कब्जी नहीं रहती, पेट तो साफ हो जाता है।
पेट साफ हो जाता है। अगर ऐसा हो रहा है उन्हें तो उसे आप डॉक्टर से जानकारी तो करनी ही पड़ेगी, क्या उनका लीवर ठीक काम कर रहा है या उनका किडनी ठीक काम कर रहा है या उनके आमाशय में कोई घाव हो गए हैं, इसकी जानकारी तो आपको करनी ही होगी। और उसके बिना तो ये बताना मुश्किल होता है कि उल्टी क्यों हो रही है। लेकिन कम कम खाना और तरल पदार्थ खिलाने से आप उनकी उल्टी पर रोक लगा सकते हैं, वरना डॉक्टर की सलाह करके और डॉम पेरिडोन नाम की एक दवाई होती है उसका उपयोग आप करके और इस उल्टी को रोक सकते हैं।
जी। एक और कॉलर हमारे साथ हैं, बताइए कौन बोल रहे हैं, कहाँ से?
मैं तृप्ति बोल रही हूँ Jaipur से।
जी
हाँ नमस्कार तृप्ति जी।
बोलिए, सवाल पूछिए।
हेलो। पूछ लूँ अभी डायरेक्टली सवाल?
हाँ जी
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, सुन रहे हैं डॉक्टर साहब।
आ, नमस्कार डॉक्टर साहब, मेरा सवाल है कि जो मुंह में बार बार छाले हो जाते हैं, क्या इसका भी संबंध पेट के रोगों से होता है?
नमस्कार। जी हाँ, जी हाँ।
तो उसके लिए क्या आ, मतलब उपचार लेना चाहिए या क्या सावधानी बरतनी चाहिए?
ये आपने बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न किया है। प्रश्न के साथ में जवाब भी आपने दिया है कि अगर आपकी आंतें रोज अच्छी तरह साफ नहीं होती है, यानी अगर आपको कब्जी है तो आपको ये छाले बार-बार होंगे। दूसरा क्या है कि आपने जैसे देखा होगा कि कई लोगों के शरीर की चमड़ी पर अगर कोई पेंसिल से हाथ लगा के लिख दे तीन, तो तीन का अंक उभर के आ जाता है। अगर आपके शरीर में मुंह में अंदर छाले ज़्यादा होते हैं तो इसका कारण यह है कि विटामिन बी ट्वेल्व और फॉलिक एसिड की आपके शरीर में कमी है, जो कि जो जीभ की त्वचा है अंदर की, उसको एक अच्छी तरह बनाए रखने के लिए काम आती है। रात में अगर आप ब्रश करके सोए, आप अंदर जो मौजूद जीवाणु हैं उसे एंटीबैक्टीरियल पदार्थ से आप अगर आप उसे मुंह को रिंस कर ले तो ये कीटाणु वहाँ पर कम होंगे। रात में अगर आप थोड़ा सा घी लगा कर रहें तो ये दांत जो यहाँ पर चिपक जाता है रात में, सूख जाता है यहाँ पे, उससे वजह से वो चमड़ी जो है वो ठीक नहीं हो जाती है और अल्सर बन जाते हैं।
हाँ हाँ जी।
तो कब्ज से दूरी रखिए, मानसिक तनाव कम से कम रखिए और अपने रात को अगर एक थोड़ा सा घी अपने मुंह में लगाकर सोएं ताकि वो आपके चमड़ी जो है वो उससे चिपके नहीं, ये बहुत उपयोगी रहेगा।
डॉक्टर साहब, दही का भी कोई उपयोग है पेट को लेकर?
बिल्कुल सही कह रहे हैं आप।
उसमें कोई एक चीज होती है जो शायद छाले ठीक करती है?
जी हाँ, लैक्टोबेसिलाई, लैक्टोबेसिलाई, लैक्टोबेसिलाई सबसे महत्वपूर्ण जीवाणु है जो कि शरीर में मौजूद सब बुरे बैक्टीरिया जो होते हैं, जो बाहर से भी अंदर पहुंच जाते हैं, उनसे लड़ाई वही लैक्टोबेसिलाई करते हैं।
वैसे हाँ, लैक्टोबैसिल्स, लैक्टोबैसिल्स, हाँ,
तो दूध जो होता है उसे अगर आप जमाते हैं तो लैक्टोबेसिलाई उसमें स्वतः ही बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। अगर आप दही का रोज उपयोग करें तो आपके शरीर में अच्छे बैक्टीरिया का यानी लैक्टोबेसिलाई का होना बहुत संभव है और अच्छा रहेगा।
लैक्टोबैसिल्स के कैप्सूल भी मिलते हैं डॉक्टर साहब?
जी हाँ, लैक्टोबेसिलाई की कैप्सूल भी मिलते हैं। आपको पुराने ज़माने में याद होगा एक पीले रंग की गोली हुआ करती, यीस्ट की गोली कहते थे।
जी
तो यीस्ट की गोली को पीस कर दही में मिलाकर हमारे माता पिता हमें खिलाया करते थे। ये सबसे सस्ता और अच्छा उपयोग था। आज की तारीख में ऐसी यीस्ट की टैबलेट्स नहीं मिलती है, लेकिन आपने जैसे कहा लैक्टोबेसिलाई के कैप्सूल उपलब्ध हैं।
जी।
अगर आपको शरीर में बार बार दस्तें होती हैं, आपके शरीर में बार बार बुखार होता है तो या संक्रमण बार बार होता है शरीर में, तो आप लैक्टोबेसिलाई का उपयोग करें, आपके शरीर में लड़ने की क्षमता बहुत अधिक बढ़ जाएगी।
ये फॉलिक, फॉलिक एसिड आपने कहा तो ये कहते हैं फॉलसे में काफी होता है फॉलिक एसिड।
<laughs> मुझे इतनी जानकारी नहीं, लेकिन हो सकता है सारे फलों में, सारे फलों में होते हैं ये फॉलिक एसिड।
जी जी, चलिए हम आगे बढ़ते हैं। जी जी जी, तो हम एक कॉलर और हैं, बात करना चाहते हैं। बताइए कौन बोल रहे हैं, कहाँ से?
कमल लोढ़ा बोल रहा हूँ।
हाँ नमस्कार जी।
अच्छा अच्छा अच्छा, बताइए जी।
हेलो।
हाँ नमन जी बोलिए।
हाँ बताइए।
हाँ डॉक्टर साहब।
हाँ सर।
हाँ साहब, मेरी मेरी मिसेज की उम्र सिक्सटी टू ईयर्स है।
अच्छा सर।
उनको बहुत लूज मोशन रहते हैं।
जी हाँ जी हाँ,
मतलब एक के दिन में पंद्रह दस होते हैं।
ठीक है। मैं आपसे एक प्रश्न पूछना चाहता हूं कि क्या ये दस्त जो आपको होते हैं वो पतले होते हैं और छोटी छोटी मात्रा में होते हैं या बहुत ज्यादा मात्रा में होते हैं?
हाँ जी। नहीं, छोट ज़्यादा छोटी मात्रा में ही होता।
ज्यादातर छोटी मात्रा में होते हैं। इधर खाना खाइए लेट्रिन भागिए, चाय पीजिए लेट्रिन भागिए, लेकिन रात को जब वो सो जाती हैं गहरी नींद में तो क्या उन्हें ये दस्त होते हैं या नहीं होते हैं?
हाँ। हाँ, दो बार होते हैं।
लेकिन जग के थोड़ी होते हैं, रात में सोने से पहले हो जाते हैं।
नहीं नहीं, रात से सोने पे भी होते।
अच्छा, मेरा एक सोचना है इसमें कि कम कम मात्रा में जब ये लेट्रिन होती है इसका मतलब उन्हें कब्जी है और ये झूठा डायरिया है।
हम्म,
तो आप इन्हें कब्जी का जो भी हमने उपाय आपको बताए हैं वो करिए और उसके साथ में डॉक्टर की सलाह करके उसको ये कहिए कि मेरे को छोटे छोटे दस्त होते हैं, चिरके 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 कपड़े के अंदर ही टट्टी लग जाती है, ऐसी स्थिति आ जाती है।
हम्म, हम्म,
तो चिरके चिरके जो दस्त होते हैं वो झूठे होते हैं, वो सच्चे दस्त नहीं है, क्योंकि आप जाके डॉक्टर से कहेंगे तो वो आपको दस्त बंद करने की फिर दवाई दे देंगे। पहले उसे आप, आप उनसे कहिए कि मुझे छोटी छोटी दस्तें होती है, तो आपको अच्छा इलाज वो दे पाएंगे कि वो स्पूरियस यानी झूठा डायरिया है।
अच्छा एक हाँ डॉक्टर साहब एक क्वेश्चन और।
हाँ
हाँ, मेरे तो सिक्सटी एट एज एज है मेरी, और मुझे जब भी मैं पानी करीबन करीबन छह लीटर रोजना पीता हूँ, है ना?
हाँ हुक्म। बहुत अच्छी, बहुत खुशी की बात है।
और मुझे जो है दूध सब्जी भी बहुत होती है और दूध मैं लेता हूँ जब मेरे तो मोशन होता है, तो क्या दूध लेना सही है नहीं है?
देखिए, हिंदुस्तान में 30 परसेंट लोगों को दूध से डायरिया हो सकता है, ऐसा पाया गया है। तो अगर आपको दूध पीने से आपको दस्त अच्छा आता है तो आपको रोग है, लेकिन आपके लिए वो एक वरदान की तरह है।
हम्म हम्म
तो अगर आपको दूध पीने से दस्त साफ होते हैं तो आपको जरूर दूध का उपयोग करना चाहिए।
हम्म।
दूध में तो सभी तरह के सर्वशक्ति के गुण हैं, तो आप उन गुणों का उपयोग करिए, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा।
डॉक्टर साहब, इसमें गर्म दूध और ठंडे दूध में कोई फर्क है?
कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर आपको गर्म निवाया दूध पी सकें तो वो सबसे अच्छा रहता है।
जी जी।
बहुत ठंडे दूध में कई बार क्या होता है कि कई ऐसे पदार्थ आ जाते हैं, क्योंकि उबालने से वो जीवाणु जो कि नुकसान करते हैं वो नुकसान नष्ट कम हो जाता है। तो उबाल करके ठंडा किया हुआ दूध हो अच्छा रहेगा, लेकिन अगर आपको निवाया दूध पीने की आदत है तो वही सबसे अच्छा है।
एक और कॉलर हमसे जुड़ गए हैं, बताइए कौन कहाँ से बोल रहे हैं,
रामनारायण चौधरी बोल रहा हूँ।
हाँ नमस्कार महेंद्र चौधरी साहब,
नमस्कार सर नमस्कार।
बताइए।
क्या कष्ट है?
सर मेरे वो कब्जी रहती है और शुगर का पेशेंट हूँ फिर भी शुगर कम नहीं हो रही है मेहनत करते हैं तो।
हाँ देखिए, ऐसा है कि आजकल शुगर को कंट्रोल करने के लिए डॉक्टर, नमस्कार साहब, चौधरी साहब नमस्कार।
सर नमस्कार।
मैं, हाँ जी, मैं आपसे ये निवेदन कर रहा था कि अगर आपको डायबिटीज है तो आपके सारे अंग ही शिथिल हो जाते हैं, वैसे ही आपकी आंतें भी शिथिल हो जाती हैं।
हाँ मैं रामनारायण चौधरी।
तो जैसा हमने कई सारे उपाय जो भी आपको बताए कि पानी का उपयोग अधिक से अधिक करें, हरी पत्तेदार सब्जियों का उपयोग करें, जौ चना गेहूं के उपयोग करें, ऐसे पदार्थ जिनमें कि ज़्यादा फाइबर हो उसका उपयोग करें, इसबगोल की भूसी का उपयोग करें, इससे आपकी कब्जी के दूर होने की संभावनाएं हैं। अगर नहीं होता है फिर तो आपको डॉक्टर की सलाह लेनी पड़ेगी, क्योंकि अगर आंतें आपकी धीमी गति से चलती हैं तो उन्हें स्टिमुलेट करने के लिए आजकल प्रूकैलोप्राइड नाम की एक दवाई आई है, प्रूकैलोप्राइड। प्रूकैलोप्राइड एक ऐसी दवाई आई है जो कि आपके आंतों का संकुचन अच्छा कर देती है और जिसके फलस्वरूप लेट्रिन साफ हो सकती है।
डॉक्टर साहब, ये ओबेसिटी वालों को भी मेरे ख्याल से कब्ज की ज़्यादा प्रॉब्लम रहती है, क्योंकि आंतें ढीली, चौड़ी और ढीली हो जाती है तो वो पड़ा रहता है, मल निकलता नहीं, हाँ प्रेशर नहीं होता उस पर।
बिल्कुल बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। आ, मल खूब सारा पड़ा रह जाता है और सूख और बिल्कुल सूखता चला जाता है, आंतें संकुचित नहीं होती हैं तो मल बाहर नहीं निकल पाता।
जी, इसमें जो आपकी चमड़ी है वो भी चूंकि ढीली हो जाती है तो वो भी प्रेशर नहीं बना सकती।
बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप, बिल्कुल। और आंतों के चारों तरफ भी तो फैट जमा हो जाता है जो कि उसके संकुचन क्रिया को कमजोर कर देता है।
जी डॉक्टर साहब, इसमें त्रिफला का क्या योग योगदान है अगर कहते हैं?
त्रिफला एक अच्छी चीज है, लेकिन आप इस तरह समझिए कि त्रिफला कैसे काम करती है। वो आंतों की जो मांसपेशियां हैं उन पर क्रिया करती है, उन नर्व्स पर क्रिया करती है और उसको स्टिमुलेट करती हैं। जैसे अब बिजली का करंट लगाऊं, करंट लगाते ही ये उंगली उठेगी, करंट लगाते ही उंगली उठेगी। अगर आपने 10, 20, 40 बार अगर ऐसा कर दिया तो उंगली उठना ही बंद हो जाएगी, कितना ही करंट दे दीजिए।
सॉरी जी जी,
आंतें भी जो उनकी नर्व्स हैं वो त्रिफला के उपयोग करने से लगातार वो उसको नष्ट कर देती हैं और फिर आंतें चलती नहीं है, बिल्कुल ऐसे स्टैंड स्टिल हो जाती हैं और उससे आगे आने वाला काम हो ही नहीं पाता, आदत ही खत्म हो जाती है।
उनकी आदत खत्म हो जाती है अपना काम करने की।
जी हाँ, जी हाँ
जी जी, चलिए, आप किसी दबाव से कोई काम कराएंगे तो फिर आदमी उसी तरह का आदी हो जाएगा।
सर, बिल्कुल बिल्कुल, और बिल्कुल बिल्कुल, और वो नर्व्स, वो नर्व्स ही नष्ट हो जाती हैं।
हाँ, शरीर की आदतें बदल जाती हैं। जी, एक और कॉलर। हाँ जी जी,
जैसे आप लोग देखेंगे कि सनाई की पत्ती का उपयोग हर तरह के चूर्णों में होता है, चाहे आयुर्वेद का चूर्ण हो चाहे कोई चूर्ण हो। सनाई की पत्ती का ज़्यादा उपयोग करने से वही स्थिति होती है जो त्रिफला से होती है। आंतें काम करना ही बंद कर देती हैं, बिल्कुल फै-, फैलकर चौड़ी हो जाती हैं, सिकुड़ती नहीं है।
फिर त्रिफला लोगे तभी वो काम होगा, तब भी नहीं होगा।
तब भी नहीं होगा क्योंकि त्रिफला बार बार उसकी मात्रा बढ़ती जाएगी।
अच्छा
आप खुद देखिए, पहले इतने से काम चलता है, फिर इतना, फिर इतना, फिर इतना हो जाता है।
जी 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 जी
तो हमें त्रिफला के उपयोग को कभी-कभी उपयोग करें अच्छा है, लेकिन इसबगोल की भूसी के साथ कभी-कभी त्रिफला लें तो अच्छा है। लेकिन ये माइल्ड टू मॉडरेट डिजीज यानी हल्की बीमारी में तो काम आ जाती है, लेकिन अगर आपको ज़्यादा ही कब्जी है तो आपको दवाइयाँ लेने से ही ठीक होगा।
जी, एक और कॉलर साथ में हमारे, बताइए कौन कहाँ से बोल रहे हैं?
हेलो।
हाँ बोलिए।
हाँ नमस्कार जी।
हाँ सर, मैं जग जगमोहन सिंह अजमानी बोल रहा हूँ, मध्य प्रदेश इंदौर से।
अरे बहुत अच्छे, मध्य प्रदेश से आपने बोल रहे हैं। जगमोहन जी कैसे हैं आप?
बस आशीर्वाद भाई साहब आपका।
हाँ, हुक्म फरमाइए,
हाँ सर, ये ऐसा है,
बोलिए सब।
हाँ सर, ये ऐसा है कि एक तो पेट साफ नहीं होता है और दूसरा करीबन छः सात महीने से मेरे को बीपी की गोली लग गई है।
जी हाँ जी हाँ, ठीक है सर,
हाँ जी, मेरी मेरी वो मतलब एज है इकतालीस साल और दूसरा बीपी की गोली खाना पड़ रही है डेली।
ठीक है, कोई ऐसी बात नहीं है। अगर आप ज़्यादा तनाव से मुक्त रहेंगे, आप अच्छा जीवन यापन करेंगे, मन को शांत रखेंगे तो बीपी की गोलियां भी धीरे-धीरे कम हो जाएंगी।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी।
दूसरा, आपने जिसे कब्जी के लिए बारे में आपने कहा है, हमने अभी कुछ देर से सिर्फ कब्जी के बारे में ही बात कर रहे हैं।
हाँ जी। हाँ जी।
मन का तनाव कम रखें, पानी का उपयोग अधिक से अधिक करें, हरी पत्तेदार सब्जियों का उपयोग करें, ऐसे पदार्थ जिनमें फाइबर ज़्यादा हो, फल हो, उनका उपयोग करें। आप बिना छना हुआ आटा खाएं, बिना छना हुआ जौ चना गेहूं की रोटी खाएं, अगर आप, आ, दलिया खाएं, ये सब आपके कब्जी को दूर करने में सहायक हो सकते हैं।
एक और कॉलर हमारे साथ जुड़ गए हैं, बताइए कौन और कहाँ से बोल रहे हैं?
जी मैं सत्येंद्र जोधपुर से बात कर रहा हूँ।
हाँ नमस्कार सत्येंद्र जी।
हाँ सवाल पूछिए।
मेरा मेरा सवाल डॉक्टर साहब से ये था कि आजकल बाजारों के अंदर काफ़ी ऐसे एजेंट आते हैं कि वज़न घटाएँ वज़न बढ़ाएँ और वो कुछ दवाइयाँ भी देते हैं तो क्या वो दवाइयाँ लेनी चाहिए पेट के लिए लाभप्रद है या हानिकारक है उसके बारे में जानना था।
देखिए, अभी तक ऐसी कोई दवा नहीं बनी जो कि आपके मोटापे को कम कर सके। जितनी भी दवाइयां बाजार में आई हैं अब तक, उनके इतने ज़्यादा साइड इफेक्ट्स हैं कि वो आपके लीवर पर, आपके हृदय पर, आपके ब्लड प्रेशर पर दुष्प्रभाव डालती हैं। तो ऐसे किसी भी चीज़ से आप अपने आप को अवगत कराए रखिए कि आप कोई भी दवाई उपयोग न करें जिससे कि वजन घटता हो। वजन बढ़ाने वाले जो भी पदार्थ हैं उनमें स्टीरॉइड नाम की चीज वो मिला देते हैं। आप देखिए, बहुत प्रोटीन के एडवर्टाइजमेंट्स आते हैं तो वो कहते हैं हमारे प्रोटीन में सबसे ज्यादा प्रोटीन है, सबसे अच्छा प्रोटीन है। अगर उनके प्रोटीन में ऐसा है तो क्या हमारे डॉक्टर्स के पास भी ऐसा प्रोटीन नहीं है? वो सब उसमें एक स्टीरॉइड नाम के पदार्थ मिला देते हैं। आप देखें कि खिलाड़ी जब खेलते हैं तो एक डोप टेस्ट किया जाता है, उसमें इसी बात को जानकारी की जाती है कि वो स्टीरॉइड खा रहे हैं कि नहीं खा रहे हैं। तो इसके इस बाजार में मिलने वाले किसी भी चीज को देखिए, घोड़ा दाल खाता है, हरी चीजें खाता है, उससे उसमें कितनी बलिष्ठता होती है। आप भी नेचुरल प्रोटीन्स का उपयोग करिए, दूध दही का ज्यादा उपयोग करिए, आप चने का उपयोग करिए, अंकुरित चना मूंग मोठ का उपयोग करिए, भाड़ में से सिका हुआ जो चना होता है उसे उपयोग करिए, आप गुड़ को खाइए, आप प्रोटीन के लिए दूध को फाड़ के छेना बना के खाइए, पनीर खाइए, घर में ही बना के खाइए, आजकल बाजार में अच्छे नहीं मिलते हैं। और रसगुल्ले का उपयोग करिए, बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए। और अगर आप अंडा खा सकते हैं तो अंडे से अच्छा कोई भी पदार्थ नहीं होता जिसमें प्रोटीन होता हो। तो अगर आप अपने शरीर को बलिष्ठ बनाना चाहते हैं तो बाहर के प्रोटीन ना खाएं, आप अच्छी कार्बोहाइड्रेट, अच्छा फैट और अच्छी प्रोटीन की मात्रा का उपयोग करें। लेकिन सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, अगर आप वजन घटाना चाहते हैं तो आप खा रहे हो, चाहे आप रोटी खा रहे हो, चाहे कोई फल खा रहे हो, चाहे दूध पी रहे हो, सब में 30% कम करते जाइए। आपका वजन एक पूरे साल में आपका 10% वजन कम हो जाएगा।
जी डॉक्टर साहब, एक और कॉलर साथ में, बताइए कौन बोल रहे हैं?
सर मनोज गिरधर बोल रहा हूँ मोहाली से।
नमस्कार गिरधर जी।
नमस्कार सर। सर डॉक्टर साहब मुबारक हो आपको, बहुत अच्छा प्रोग्राम है, A1TV को मुबारक हो।
अच्छा, आपके बहुत बहुत धन्यवाद कि आप इसे देख रहे हैं, हमें बड़े उत्साह मिल रहा है आपसे बात करके।
हाँ जी सर, इसमें सबसे बड़ी बात पता करनी कि हम धड़ाधड़ सोडा वाटर और इनो का प्रयोग करते हैं, अक्सर हमें एसिडिटी की प्रॉब्लम रहती है, तो वो कितना खतरनाक है हमारे लिए। और दूसरा, हमारी बीवी को हाथों में जलन बहुत होती है, कोई भी सब्जी काटते और करते हैं, एसिडिटी रहती है और कब्ज भी रहती है, क्या इसका भी कुछ कारण है और क्या ये आगे मल्टीप्लाई हो जाएगा, कोई बड़ी समस्या तो नहीं होगी अगर एसिडिटी भी रहती है?
देखिए देखिए, पहला प्रश्न जो आपने किया कि सोडा का उपयोग करना, इनो का उपयोग ज्यादा करना, देखिए एक या दो बार हफ्ते में करें, कोई ज्यादा नुकसान नहीं है।
और ये कोल्ड ड्रिंक डॉक्टर साहब?
कोल्ड ड्रिंक्स, कोल्ड ड्रिंक्स तो बहुत ही नुकसानदायक हैं। आप देखिए कि जब से जीवन में हमारे हिंदुस्तान में प्रचारित होने लगा है कि इन कोल्ड ड्रिंक्स में ऐसे पदार्थ हैं, ऐसे शक्कर की उपयोग किया जाता है जो कि हमारे शरीर में चर्बी को बढ़ाता है।
जी।
आप देखिए अमेरिका में करीब करीब 30 परसेंट लोग ओबेसिटी से ग्रसित हैं। उसका कारण एक है जंक फ़ूड और ये कोल्ड ड्रिंक्स। ये एक हमारे विदेशी चीजें हमारे देश में आ गई और ये हमारे शरीर को नष्ट करती जा रही हैं। तो हमारे को सबसे जरूरी है कि हम किसी भी प्रकार के कोल्ड ड्रिंक्स का उपयोग नहीं और कम से कम करें।
लेकिन सोडा कर सकते हैं।
एक सोडा भी करें, लेकिन वो भी लगातार और नियमित रूप में ना करें कि आप सोडा ही सोडा पिए जा रहे हैं लेकिन या इनो इनो पिए जा रहे हैं।
जी।
इसमें सोडियम की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है जो आपके रक्तचाप को बढ़ा सकती है, आपके शरीर में पानी को रोक सकती है और उससे आपके शरीर को दुष्प्रभाव हो सकते हैं और आपके शरीर को नुकसान हो सकता है।
डॉक्टर साहब, ये सोडियम की बात आई तो मैं सवाल कर लूँ कि लीवर के लिए जब बीमारी होती है तो नमक कम खाने के लिए कहा जाता है।
जी हाँ।
नमक क्या नुकसान करता है लीवर को?
देखिए, एक एल्डोस्टेरॉन नाम का पदार्थ होता है जो कि लीवर सिरोसिस के समय पर ये एल्डोस्टेरॉन की मात्रा बढ़ जाती है और ये एल्डोस्टेरॉन किडनी में एक्शन करके जो भी हम नमक खा रहे हैं उसे रोक लेता है। जब नमक रुकता है तो पानी भी रुकता है, तो सारे शरीर के अवयव जो हैं उसके चारों तरफ पानी इकट्ठा हो जाता है, पाँव में सूजन आ जाती है, मुंह पे सूजन आ जाती है, पेट में पानी इकट्ठा हो जाता है। इसलिए लीवर के सारे रोगियों से कहा जाता है कि आप आधा चम्मच नमक से ज़्यादा प्रतिदिन ना लें। फीका खाना बनाएं, फीका खाने का उपयोग करें और नमक जब भी खाना हो तो आधा चम्मच नमक को आप अपनी कटोरी में डाल कर रखिए। ऐसे नहीं कि आधा चम्मच पूरा भर लिया, ऐसे आपको चम्मच भरने के बाद कागज से उसे समतल करिए, उसका आधा भाग लीजिए, यानी 2.5 ग्राम्स चम्मच आप ले सकते हैं। यही आपके लिए उपयोग है।
और पूरे दिन में वो उसको उपयोग करें।
पूरे दिन में उसी का उपयोग करें। आप
इसमें ये फर्क है कि चट्टान का नमक, पत्थर वाला नमक और इसका कोई फर्क है?
कोई ज़्यादा फर्क नहीं है, लेकिन लोग बाग कहते हैं सोडियम सब में होता है, चाहे आप किसी तरह का सोडियम उपयोग ना करें।
सोडियम उसमें भी होता है। जी। एक और कॉलर मेरे ख्याल से हैं इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए, बताइए जल्दी से बोलिए, समय अब जा रहा है तेजी से। बताइए कौन बोल रहे हैं?
नमस्कार।
बोल रहे हैं कॉलर कोई? चलिए शायद संपर्क टूट गया। डॉक्टर साहब, मैं बस जाते जाते एक बात कहना चाहता हूं कि लीवर के बारे में शुरू हमने यहीं से किया था कि इसमें पुनर् नया, फिर से नया हो जाने की बड़ी अद्भुत क्षमता है।
जी हाँ जी हाँ, क्षमता है बिल्कुल।
तो दवाइयां आती है, एक तो आयुर्वेद में आती है पुनर्नवा मंडूर। हालांकि आप तो एलोपैथी के डॉक्टर हैं, पर मैं वैसे ही एक जिज्ञासा से पूछ रहा हूं और मेरे को बताया गया कि इसका नाम पुनर्नवा मंडूर इसलिए रखा गया कि वो उस औषधि से, उस जड़ी बूटी से बनती है जो लीवर को पुनर्नवा करती है। और एक पुनर्नवा का मदर टिंचर आता है होम्योपैथी में, वो भी कहते हैं कि उसी जड़ी बूटी से बना है। चीन में कोई जड़ी बूटी आती है उससे, नाम मुझे याद नहीं, लेकिन वो पुनर्नवा का मदर टिंचर और पुनर्नवा मंडूर, ये होम्योपैथी आयुर्वेद की दो दवाइयां मैंने सुनी है। क्या ऐसा कुछ आपके कभी देखने में आया?
देखिए, हमारे यहाँ पर भी हम जिसे स्टेम सेल कहते हैं, स्टेम सेल का मतलब है वो मदर सेल जो कि सारे सेल को जनित करता है, लीवर को बनाता है, हार्ट को बनाता है, मांसपेशियों को बनाता है। ये स्टेम सेल है, ये बोन्स के अंदर होता है। हम भी ऐसी दवाएं दे सकते हैं जिनसे कि बोन मैरो स्टिमुलेट हो, उससे वो स्टेम सेल्स की संख्या बढ़ जाती है और वो जाकर लीवर में जाकर के लीवर को रीजनरेट करती हैं। तो मैं नहीं मानता कि आयुर्वेद या उसमें नहीं होगी, क्योंकि हो सकता है हो, लेकिन उनका किसी ने एक विधि पूर्वक उसका विश्लेषण नहीं किया, लोगों पर प्रयोग करके ये नहीं दिखाया कि वाकई पुनर्जन्म होता है या नहीं होता है।
जी। जी जी।
लेकिन एक बड़ी कहावत है जोरदार, पुराण, पुराणों में लिखी गई है कि एक को भगवान ने सजा देने के लिए एक दुष्ट को एक टकटकी पर चढ़ा दिया और एक वल्चर को यानी एक गिद्ध को कहा कि रोज इसका जाके लीवर खा जाना। वो रोज जाता था, रोज जाके लीवर को खा जाता था, लेकिन कुछ एक छोटा सा पोर्शन लीवर का बच जाता था और अगले दिन फिर वही इकट्ठा हो जाता था लीवर। कहने का तात्पर्य है कि अगर लीवर के होने वाले जो नुकसान वाले पदार्थ हैं जैसे अल्कोहल, फैट, कार्बोहाइड्रेट जो कि नुकसान कर रहे हैं, उन सबको अगर हम अपने शरीर से दूर रखें और लीवर हमारा रीजनरेट अपने आप भी हो सकता है, हमें सिर्फ उसे समय देना होता है।
जी डॉक्टर साहब स्टूडियो में आए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। लीवर संबंधी रोगों पर हमने बातचीत की, हालांकि पेट के बहुत सारे रोग अभी बाकी रह गए, लेकिन समय सीमित था।
जी हाँ जी।
हमने इस आज के एपिसोड को लीवर पर केंद्रित किया। हमने लीवर एनलार्जमेंट, फैटी लीवर और पीलिया, सिरोसिस ऑफ लीवर, तमाम तमाम चीज़ों पर बात की। और जंक फूड ना खाएं, मिर्च मसाले ज़्यादा ना खाएं, तली हुई चीज़ एक ही तेल में बार बार तली जाने वाली चीज़ों को ना खाएं और शराब ना पिए, खासतौर पर डॉक्टर साहब की अपील थी। और जो आपको इंजेक्शन के जरिए कोई दवा दी जा रही है या आपको कोई ऐसी खून चढ़ रहा है, वो उसकी जांच प्रॉपर हो जाए। तो डॉक्टर साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस बात के लिए कि आप हमारे A1TV के स्टूडियो में पधारे, दर्शकों के सवाल के जवाब भी दिए, हमारी भी जिज्ञासाएं आपने शांत की। एक बार फिर हम आने वाले समय में आपको कष्ट देंगे कभी, जो रोग बाकी रह गए हैं, जो बातें बाकी रह गई है, उनको फिर किसी दिन करेंगे। आज बस इतना ही। आपका भी शुक्रिया और दर्शकों का भी शुक्रिया जिन्होंने इसको देखा, सवाल पूछे और जितने संभव था उनकी जिज्ञासाएं शांत हो पाई। बहुत सारे कॉलर रह गए होंगे, लेकिन समय की सीमा के कारण हम उनसे क्षमा चाहते हैं। फिर किसी दिन डॉक्टर साहब को आमंत्रित करेंगे और बाकी बातें उस दिन करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।